हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Makar Sankranti आने वाली है तो आज हम बनाएंगे तिल और mungfali ki patti. इसको आप पट्टी, कतली कुछ भी बोल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने बनाया इसको और बहुत डिलीशियस है खाने में। जब भी मीठा खाने का मन करे आप इसको खा सकते हैं। तो देखते हैं अपनी रेसिपी को। इसको बनाने के लिए ये गुड़ लेंगे, ये 250 ग्राम गुड़ है। इसको ग्रेट कर लेंगे या फिर छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे, जिससे कि मेल्ट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत जल्दी ये मेल्ट हो जाएगा। इसके बाद में ये 120 ग्राम मूंगफली के दाने हैं, इनको भी ले लेंगे। थोड़ा सा ये कोकोनट पाउडर लिया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, जिससे टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। 70 ग्राम तक ये सफ़ेद तिल हैं। अभी इन तीनों चीज़ों को रोस्ट कर लेंगे। सबसे पहले ये तिल हैं, इनको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। हाई फ्लेम पे इसको रोस्ट करने से इसमें कड़ुआपन आ जाएगा। इसी तरीके से चलाते रहेंगे और जब ये चटकने लगेंगे तब इनको निकाल लेंगे। तिल रोस्ट हो चुके हैं, इनको किसी प्लेट में निकाल लेंगे। इनके बाद में जो मूंगफली है उनको भी रोस्ट कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखेंगे। इनको रोस्ट होने में 4 टू 5 मिनट का टाइम लगेगा। ये देखिए मूंगफली का जो छिलका है वो अलग होने लगा है। थोड़ी देर तक इनको और भूनेंगे। ये देखिए अच्छे से भुन चुकी हैं, इनको भी दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे। कोकोनट पाउडर, इसको भी थोड़ी देर भूनेंगे, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। ये देखिए भुन चुका है। इसको भून के डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। भून कर सभी चीज़ों को ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक ये थोड़ी सी काली मिर्च है, इनको पीस लेते हैं। काली मिर्च डालने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और हम इसको हेल्दी वे में बना रहे हैं तो आप इसको वेट लॉस जर्नी में भी ले सकते हैं। एक बार आप इसको बना के देखिए, बहुत हेल्दी होती है और बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती है। काली मिर्च को इसी फॉर्म में रखना है। हमने जो मूंगफली भून के रखी थी ठंडी हो चुकी है। इस तरीके से टॉवल पे डाल के हाथ से इसको प्रेस करेंगे, जिससे ये आसानी से साफ़ हो जाएंगी। थोड़ी देर तक इनको इसी तरीके से प्रेस करेंगे और देखिए एकदम साफ़ हो गई है मूंगफली। अभी स्ट्रेनर में डाल के इनको साफ़ कर लेंगे, जिससे इनके छिलके हैं वो अलग हो जाएंगे। ये साफ़ की हुई मूंगफलियाँ, ये जो हमने तिल भून के रखे थे वो लिए हैं। दोनों को दरदरा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा पाउडर की फॉर्म में नहीं करेंगे, केवल दरदरा दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए इस तरीके से दानेदार होना चाहिए। इसी तरीके से आपको भी पीस लेना है। ये गुड़ है, इसको ग्रेट कर लिया है। अब सबका मिक्सचर तैयार कर लेंगे। ये तिल हैं, ये पिसी हुई मूंगफली, इसी तरीके से दानेदार पीसना है।
ये कोकोनट पाउडर, इसमें अच्छा फ्लेवर लाने के लिए ये इलायची, इसको मैंने क्रश कर लिया है। ये काली मिर्च का पाउडर है जो हमने तैयार किया था। एक चम्मच के करीब ये दालचीनी पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। हम इसको बहुत हेल्दी वे में बना रहे हैं और इसको आप वेट लॉस में भी ले सकते हैं, इसीलिए मैंने इसको यूज़ किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्सचर तैयार हो गया है। अब चलते हैं अगले प्रोसेस पे। कढ़ाई में देसी घी डालेंगे। देसी घी यूज़ करने से क्या होगा, जो पट्टी है एकदम सॉफ्ट बनेगी और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। जो क्रश करके हमने गुड़ रखा था वो इसमें ऐड कर दिया है। गैस का फ्लेम लो रखेंगे, नहीं तो जल जाएगा। धीरे धीरे जो गुड़ है वो खुद से मेल्ट हो जाएगा और हमने इसको क्रश करके डाला था तो इसमें ज़्यादा गांठें भी नहीं रहेंगी। ये देखिए गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे और इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। जो भी एक दो गांठ होगी वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। गुड़ को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, नहीं तो पट्टी सख्त हो जाएगी। ये देखिए बबल्स आने लगे हैं। बस गुड़ पक चुका है। गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। थोड़ी देर इसको मिक्स कर लेंगे और जो मिक्सचर बना के रखा था उसमें ऐड कर देंगे। मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुड़ के साथ में। ये देखिए इस तरीके से चलाते रहेंगे। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही डिलीशियस बनती है और बहुत हेल्दी है। बहुत अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से जब तक चलाएंगे जब तक ये अच्छे से दोनों चीज़ें मिक्स नहीं हो जाती। ये देखिए कंसिस्टेंसी एकदम ठीक है, ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है। अच्छे से मिक्स हो चुका है मिक्सचर। अभी इसको जमाने के लिए किसी बर्तन में डाल लेंगे। ये मैंने बर्तन लिया है, इसको इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे। इसमें मैंने घी लगा लिया है ये, और इसमें अभी जो मिक्सचर हमने तैयार किया है वो डाल देंगे। अगर आप इसकी कतली पतली पतली रखना चाहते हैं तो किसी बड़े बर्तन में लेके पतला पतला फैला लीजिए। इसी तरीके से डाल के और इसको पूरे में अच्छे से फैला लेंगे। अभी मिक्सचर हल्का हल्का गर्म है, इसीलिए अच्छे से जम जाएगा। आपका भी मिक्सचर जब हल्का हल्का गर्म रहता है उसी टाइम पे आपको डाल के इसको सेट कर लेना है। मिक्सचर को डाल के इस तरीके से अच्छे से पूरे में फैला लेंगे। एक प्लेन कटोरी लेंगे, इसको ग्रीस कर लेंगे और इस तरीके से इसको प्रेस कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से प्रेस कर लेंगे, इससे ये बहुत अच्छे से जम जाएगा। इसी तरीके से अच्छे से प्रेस करके इसको सेट कर लेंगे। अब इसको 20 से 25 मिनट के लिए साइड में रख देंगे, जिससे ये ठंडी हो जाएगी। इसके बाद में इसको पीसेस में कट कर लेंगे। 20 से 25 मिनट के बाद में देखिए ये इस तरीके से हुई है। इसको इस तरीके से मैं पीसेस में कट कर ले रही हूँ। पीस आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, छोटा या बड़ा जैसा रखना चाहें उसी हिसाब से कट करिए।
देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छी पट्टी बनी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। मैंने पीसेस को थोड़ा छोटा रखा है इसलिए क्योंकि एक टाइम में जितना हमें ज़रूरत है उसी हिसाब से रखा है। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। इसी तरीके से पट्टी को कट कर लेंगे। मीठे के लिए बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है, आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए, इसको मैंने कट कर लिया है। पट्टी बनके एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी पट्टी बनी है। पीसेस में कट करने के बाद में किसी नाइफ़ की हेल्प से या फिर फॉक से इस तरीके से आप पीसेस को निकालिए और सर्व कीजिए। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पट्टी बनी है। आप इस Makar Sankranti पे इस पट्टी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.